इस तरह जर्दा ज़रूर बना के खाइएगा, बहुत अच्छा लगता है बनाने में, बहुत आसान है। चल के इसे बनाते हैं। अस्सलाम वालेकुम, हाय दोस्तों, आप सब कैसे अल्लाह करम से आप सब भी ठीक होंगे, आप सबकी दुआ से हम भी ठीक है। जो भी मेरे चैनल पर नहीं, प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। गैस चालू कर दी हूँ, पतीली रख दी, इसमें मैं एक गिलास चावल में एक लीटर में पानी डाली हूँ। पानी में उबाल आने देती हूँ। पानी अच्छे से उबल गया है। इसमें मैं एक चम्मच रेड कलर डाल देती हूँ, जर्दा कलर डालना है। इसमें मैं एक गिलास धुला हुआ चावल डाल देती हूँ।
ना पूरा हो गया।
चावल को अच्छे से डाल देना है। आधे घंटे के लिए मैं भिगा के रख दी थी। कभी भी जर्दा बनाइए वो दस पाँच मिनट के लिए भिगा के रख दीजिए, बहुत अच्छा उससे बनता है। चावल अच्छे से पक गया है बात बात में ही आप देख सकते हैं। इसे मैं एक छन्नी में छान लेती हूँ, गैस को बंद कर देती हूँ। फिर से कढ़ाई रख दी हूँ, वही कढ़ाई धुल के रख दी हूँ। एक चम्मच इसमें मैं घी डाल देती हूँ। आप रिफाइन तेल में भी बना सकते हैं, उसमें भी टेस्ट बहुत अच्छा रहता है। घी में लौंग, इलायची, दालचीनी डाल देती हूँ। ये तड़का लाल हो गया है। अब इसमें मैं आधा गिलास दूध डाल देती हूँ। आप पानी भी डाल सकते हैं। मैं दूध में ही बनाऊँगी। दूध डाल दी हूँ। इसमें मैं जर्दा डाल देती हूँ। सभी जर्दे को डाल दी हूँ। इसे अच्छे से फैला देती हूँ। अच्छी तरह फैला देना है। इसमें मैं शक्कर डाल देती हूँ। शक्कर में पाव किलो शक्कर डालूँगी। आप अपने हिसाब से डाल सकते हैं। इसे अच्छे से मिक्स कर देती हूँ। अच्छे से ये मिक्स हो गया है। अब इसमें मैं कुछ फ्रूट डालूँगी। फ्रूट में मैं ली हूँ काजू, बादाम, किशमिश ले ली हूँ। इसे ऊपर से इसे फैला देती हूँ। कच्चा नारियल ले ली हूँ। इसे पतले पतले कट में कट कर ली हूँ। इसको फैला देती हूँ, ढक के इसे दम कर लेती हूँ। स्लो आँच पे इसे मैं पका ली हूँ। आप देख सकते हैं कितना अच्छा लग रहा है। आपको मैं उठा के भी दिखा देती हूँ। पानी अच्छे से सूख गया है। बहुत अच्छा जर्दा बन के तैयार हुआ है। एक एक दाना अच्छे से खिला खिला है। बहुत अच्छा बन के तैयार हो गया है ये। गैस को मैं बंद कर देती हूँ। आज मैं बनाऊँगी जर्दा। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अपने दोस्तों में शेयर करिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़। ये बहुत टेस्टी बनता है, खाने में बहुत अच्छा लगता है।